Law of necessity and Immanuel Kant. According to Immanuel Kant, children must be subject to the law of necessity. बच्चों को कुछ कवानीन ऐसे हैं जो कि बिल्कुल नेसेसिटी के तहत हैं, यानी बिल्कुल एब्सोल्यूट हैं और ज़रूरी हैं और उनके ज़रिए ट्रीट किया जाना चाहिए। और क्यों ज़रूरी हैं? वो इसलिए कि no preference to any students. For instance, Immanuel Kant ये बयान करते हैं कि किसी एक स्टूडेंट को किसी दूसरे स्टूडेंट पे इम्तियाज़ी सलूक नहीं रवा रखना चाहिए, उसके साथ उसे कोई प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट नहीं दिया जाना चाहिए। अगर हम क्लासरूम प्रैक्टिसेस में टीचर्स की प्रैक्टिसेस पे गौर करें तो समटाइम्स चाहते हुए या ना चाहते हुए वो बहुत से स्टूडेंट्स को प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दे जाते हैं। For instance, asking a child to clean the white board और the black board, asking a child to collect the copies from others actually makes him or her feel that he or she is special or is important or is near to the teacher because of certain acts he or she does. अब ऐसी सूरत में जो दूसरे बच्चे हैं वो क्या फील करेंगे, ये सोचना भी बहुत ज़रूरी है। और फिर कांट ये भी कहते हैं कि ऐसे जो लॉज हैं वो बहुत जनरल होने चाहिए, वो सबके लिए एक होने चाहिए। इमैनुअल कांट का ये ख्याल था कि if children senses preferential treatment towards any other student, they would take it as a cue to be disobedient, यानी प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट डिसओबीडियंस की तरफ लेके जाती है। बच्चे जब ये फील करेंगे कि अगर आप किसी एक स्टूडेंट के साथ इम्तियाज़ी रवैया रखे हुए हैं और उनके साथ वो रवैया उससे मुख्तलिफ है, तो फिर वो डिसोबीडिएंट हो जाएंगे। उनकी जो ओबीडियंस है आउट ऑफ मैक्सिम्स, यानी वो ओबीडियंस तो हमने ये बात की कि रीज़न के ज़रिए थी और मैक्सिम्स पे बेस्ड थी, तो इसका मतलब अगर उन्हें ये लगेगा कि आप ही कुछ मोरली ब्रीच कर रहे हैं, आप उस मोरालिटी के अगेंस्ट जा रहे हैं जो उनको सिखाई गई है, तो वो आपकी रिस्पेक्ट करना और फर्मा बरदारी या इताअत से रूगरदानी करने लगेंगे, उसको छोड़ने लगेंगे आहिस्ता आहिस्ता। So you also have to keep this thing in your mind that when you are in an educational setting, you yourself are acting in an ideal position. So you have, you are not supposed to give preferential treatment to any student. And then the moral law, जो मोरालिटी के कवानीन हैं, must carry with it absolute necessity. उसे अपने साथ एब्सोल्यूट नेसेसिटी कैरी करनी है, यानी वो हमेशा उसकी पाबंदी ज़रूरी है। और ड्यूटी जो है वो रिजल्ट करती है, duty is a necessity of action, एक एक्शन की नेसेसिटी है फ्रॉम रिस्पेक्ट ऑफ लॉ। जब आप कानून की फर्मा बरदारी और कानून की पासदारी करेंगे तो फिर ड्यूटी एक नेसेसिटी ऑफ एक्शन के तौर पे सामने आएगी।